उत्पत्ति। irani firoza मुख्य रूप से उत्तर-पूर्वी ईरान, विशेषकर निशापुर क्षेत्र में स्थित खदानों से प्राप्त होता है। निशापुर सदियों से फिरोजा खनन का एक महत्वपूर्ण केंद्र रहा है। इस क्षेत्र में एक हजार वर्षों से अधिक समय से रत्न का खनन किया जा रहा है। विशेषताएं। irani firoza अपने जीवंत नीले से हरे नीले रंग के लिए जाना जाता है, जिसमें अक्सर नसें या मैट्रिक्स पैटर्न होते हैं। यह अपने गहरे रंग और अपेक्षाकृत कम सरंध्रता के लिए अत्यधिक बेशकीमती है, जो इसे आभूषण बनाने के लिए आदर्श बनाता है। सांस्कृतिक और ऐतिहासिक महत्व। फारसी संस्कृति में फिरोजा का एक लंबा इतिहास है। इसका उपयोग प्राचीन काल से आभूषणों और सजावटी कलाओं में किया जाता रहा है। फारसी साहित्य में फिरोजा स्वर्ग और अमरता का प्रतीक है। सफाविद राजाओं सहित फारसी शासकों द्वारा इस रत्न को बहुत महत्व दिया गया है, जिन्होंने खुद को और अपनी इमारतों को फिरोजा से सजाया था। व्यापार और वाणिज्य। irani firoza सदियों से अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में एक महत्वपूर्ण वस्तु रही है। प्राचीन सिल्क रोड व्यापार मार्गों पर इसकी अत्यधिक मांग थी, जहां मसालों, रेशम और कीमती धातुओं जैसे अन्य मूल्यवान सामानों के लिए इसका व्यापार किया जाता था। समसामयिक उपयोग। आज irani firoza दुनिया भर के आभूषण डिजाइनरों और संग्राहकों द्वारा अत्यधिक मूल्यवान बना हुआ है। हालांकि खत्म होती खदानों और खनन गतिविधियों पर प्रतिबंधों के कारण सीमित उपलब्धता के कारण irani firoza तेजी से दुर्लभ और महंगा हो गया है। सांस्कृतिक प्रभाव। irani firoza की लोकप्रियता ईरान की सीमाओं से परे फैली हुई है, जो पड़ोसी देशों और उससे परे आभूषण बनाने की परंपराओं को प्रभावित करती है। इसका उपयोग अफगानिस्तान, तुर्की और भारत जैसे देशों में पारंपरिक आभूषण डिजाइनों में किया गया है। कुल मिलाकर irani firoza, जिसे फिरोजा के नाम से जाना जाता है, अपने समृद्ध इतिहास, सांस्कृतिक महत्व और अद्वितीय सुंदरता के कारण रत्नों की दुनिया में एक विशेष स्थान रखता है। सुरक्षा। फिरोजा को अक्सर एक सुरक्षात्मक पत्थर माना जाता है, जो पहनने वाले को नकारात्मक ऊर्जा और हानिकारक प्रभावों से बचाता है। ऐसा माना जाता है कि यह पहनने वाले के चारों ओर एक सुरक्षात्मक क्षेत्र बनाता है, जो मानसिक हमलों और पर्यावरण प्रदूषकों के खिलाफ बाधा के रूप में कार्य करता है। उपचार। समग्र उपचार पद्धतियों में irani firoza शारीरिक उपचार से जुड़ा हुआ है।
ऐसा माना जाता है कि यह समग्र कल्याण और जीवन शक्ति को बढ़ावा देता है। परंपरागत रूप से इसका उपयोग सिरदर्द, माइग्रेन और श्वसन संबंधी समस्याओं सहित विभिन्न बीमारियों के लक्षणों को कम करने के लिए किया जाता रहा है। भावनात्मक संतुलन, firoza का भावनाओं पर शांत और सुखदायक प्रभाव माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि यह आंतरिक शांति, भावनात्मक स्थिरता और तनाव से राहत को बढ़ावा देता है। irani firoza पहनने या साथ रखने से चिंता, अवसाद और मूड में बदलाव को कम करने में मदद मिल सकती है। संचार और अभिव्यक्ति, firoza गले के चक्र से जुड़ा है, जो संचार और आत्म अभिव्यक्ति को नियंत्रित करता है। ऐसा माना जाता है कि यह मौखिक संचार, वाक्पटुता और आत्मविश्वास को बढ़ाता है। यह रिश्तों में ईमानदार और खुले संचार की सुविधा भी प्रदान कर सकता है। आध्यात्मिक विकास, irani firoza का उपयोग अक्सर ध्यान को गहरा करने, अंतर्ज्ञान को बढ़ाने और चेतना के उच्च क्षेत्रों से जुड़ने के लिए आध्यात्मिक प्रथाओं में किया जाता है। ऐसा माना जाता है कि यह आध्यात्मिक विकास, अंतर्दृष्टि और ज्ञानोदय की सुविधा प्रदान करता है। भाग्य और समृद्धि, कई संस्कृतियों में firoza को भाग्य और सौभाग्य का पत्थर माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि यह समृद्धि, प्रचुरता और प्रयासों में सफलता को आकर्षित करता है। irani firoza पहनना या साथ रखना किसी के जीवन में सकारात्मक अवसरों और आशीर्वाद को आमंत्रित कर सकता है। रिश्ते में सामंजस्य, firoza सौहार्दपूर्ण रिश्तों और दोस्ती से जुड़ा है। ऐसा माना जाता है कि यह प्रियजनों के बीच वफादारी, समझ और क्षमा को बढ़ावा देता है। जोड़े अपने बंधन को मजबूत करने और आपसी सम्मान और स्नेह बढ़ाने के लिए firoza का उपयोग कर सकते हैं। शारीरिक उपचार, इसके आध्यात्मिक गुणों से परे, कुछ लोगों का मानना है कि irani firoza पहनने से शारीरिक उपचार प्रक्रियाओं में सहायता मिल सकती है। ऐसा माना जाता है कि इसका प्रतिरक्षा प्रणाली पर लाभकारी प्रभाव पड़ता है, बीमारी से उबरने में सहायता मिलती है और समग्र स्वास्थ्य को बढ़ावा मिलता है। हार, firoza हार को गले के चक्र के करीब पहना जा सकता है, जो स्पष्ट संचार और आत्म अभिव्यक्ति को बढ़ावा देता है। ऐसा नेकलेस लंबाई चुनें जो आपकी छाती पर आराम से बैठे और आपकी नेकलाइन से मेल खाए। झुमके, firoza झुमके आपके चेहरे पर एक आकर्षक रंग जोड़ते हैं और कानों की ओर ध्यान आकर्षित करते हैं, जो सुनने और संचार से जुड़े होते हैं। ऐसे झुमके चुनें जो आपके चेहरे के आकार और व्यक्तिगत शैली के अनुरूप हों।
कंगन। firoza कंगन पहनने से पत्थर आपकी त्वचा के संपर्क में आता है, जिससे उसकी ऊर्जा हस्तांतरण में सुविधा होती है। ऐसा ब्रेसलेट स्टाइल चुनें जो आपकी कलाई पर आराम से फिट हो और आपके अन्य गहनों से मेल खाए। अंगूठियाँ। firoza अंगूठियाँ व्यक्तिगत पसंद और प्रतीकवाद के आधार पर किसी भी उंगली पर पहनी जा सकती हैं। कुछ लोग संचार के लिए तर्जनी पर firoza पहनना पसंद करते हैं, जबकि अन्य संतुलन और सद्भाव के लिए अनामिका को चुनते हैं। आरामदायक फिट और सौंदर्यपूर्ण अपील सुनिश्चित करने के लिए firoza पत्थर के आकार और आकार के साथ साथ रिंग बैंड के डिज़ाइन पर भी विचार करें। ताबीज या पेंडेंट। firoza पेंडेंट या ताबीज को हृदय चक्र के करीब एक चेन या नाल पर पहना जा सकता है, जो भावनात्मक उपचार और संतुलन को बढ़ावा देता है। ऐसा पेंडेंट आकार और शैली चुनें जो आपके अनुरूप हो और आपकी अलमारी से मेल खाता हो। आप एक स्तरित लुक के लिए एक ही चेन पर कई firoza पेंडेंट भी पहन सकते हैं। दृश्य रुचि के लिए विभिन्न आकृतियों और आकारों का संयोजन कर सकते हैं। अन्य रत्नों के साथ संयोजन। firoza को इसके गुणों को बढ़ाने या व्यक्तिगत ऊर्जा संतुलन बनाने के लिए अन्य रत्नों के साथ जोड़ा जा सकता है। उदाहरण के लिए, firoza को lapis लाजुली के साथ मिलाने से अंतर्ज्ञान और आध्यात्मिक जागरूकता बढ़ सकती है, जबकि इसे मूँगा के साथ मिलाने से जीवन शक्ति और जुनून को बढ़ावा मिल सकता है। ऐसे आभूषण बनाने के लिए विभिन्न रत्न संयोजनों का प्रयोग करें, जो आपके इरादों और ऊर्जा आवश्यकताओं से मेल खाते हों। दैनिक पहनावा बनाम विशेष अवसर। irani firoza पहनने का तरीका चुनते समय अपनी जीवन शैली और दैनिक गतिविधियों पर विचार करें। रोजमर्रा के पहनने के लिए सरल और बहुमुखी टुकड़ों का चयन करें, जिन्हें पूरे दिन आराम से पहना जा सके। विशेष अवसरों या समारोहों के लिए आप अपने पहनावे के पूरक और एक यादगार प्रभाव बनाने के लिए अधिक विस्तृत और बयान देने वाले firoza आभूषण चुन सकते हैं। सफाई और चार्जिंग। अपने irani firoza आभूषण की ऊर्जावान शुद्धता बनाए रखने के लिए इसे नियमित रूप से सूरज की रोशनी या चांदनी के संपर्क में आने, ऋषि या पालो सैंटो के साथ धुंधला करने या स्पष्ट quartz जैसे सफाई क्रिस्टल के बिस्तर पर रखने जैसे तरीकों का उपयोग करके साफ और चार्ज करें।
जानबूझकर अपने फिरोजा आभूषण को सकारात्मक पुष्टि या उसके उपचार और सुरक्षात्मक गुणों को बढ़ाने के इरादे से भरें। अंततः, आप ईरानी फिरोजा पहनना कैसे चुनते हैं, यह आपकी व्यक्तिगत शैली, प्राथमिकताओं और इरादों पर निर्भर करता है। चाहे आप इसे इसके सौंदर्यात्मक सौंदर्य, आध्यात्मिक गुणों या सांस्कृतिक महत्व के लिए पहने, अनुमति दें। अगले भाग के लिए सदस्यता लें, जो जल्द ही आ रहा है। पसंद करें और टिप्पणी करें। साथ ही मेरी सामग्री को बेहतर बनाने के लिए मुझे प्रतिक्रिया दें। धन्यवाद।